फिल्म की शुरुआत होती है शहर के बीचों बीच एक एरिया को दिखाने से, जहाँ पर एक chemical और हथियारों की factory में scientist काम कर रहे थे, जिसके बाद एक एक गोरिल्ला दिखाया गया, जो बड़ी तेज़ी से भागता हुआ आगे बढ़ रहा था। वो रास्ते में आने वाले काफ़ी बड़े से पेड़ को उखाड़ कर फेंक देता है, जिसके ज़ोर से factory के बीच हर चीज़ हिल गई। Scientist भी काफ़ी डर जाती है, जल्दी से बाहर आ गई। तब तक एप भी वहाँ पहुँच गया था, जो बहुत ज़्यादा गुस्से में कंट्रोल से बाहर हो जाता है, दहाड़ने लगा। तब तक यहाँ आर्मी भी आ गई। ये लोग अपनी गन्स और मशीन गन से उस पर हमला करते हैं, पर इतने मज़बूत हथियारों के हमले से भी उसका कुछ बिगड़ नहीं पा रहा था, क्योंकि तभी उसका असली रूप सामने आया। वो कोई आम एप नहीं, बल्कि mechanical ape था, यानी कि Mecha Ape मशीन का बना हुआ। और ये बहुत ही ताकतवर होते हैं, क्योंकि इन्हें हैवी मशीनरी और काफ़ी मज़बूत सिस्टम से बनाया होता है। उसके जिस्म पर जगह जगह हथियार भी लगे हुए थे, जिनसे वो factory के वर्कर्स और सिपाहियों पर शूट कर करके उन्हें मार गिराता है। जिसके बाद अमेरिका की एक जगह पर जंगल दिखाया गया, जहाँ एक लड़का ड्रोन उड़ा रहा था, लेकिन तभी कोई उसकी ड्रोन को हाथ मारकर नीचे गिरा देता है। इसके बाद हमें NASA के रिसर्च सेंटर को दिखाया गया, जहाँ पर यूएस के mechanical सिस्टम को भी कंट्रोल किया जाता था और ये लोग उस जंगल को भी कंट्रोल कर रही थी, जहाँ उस लड़के का ड्रोन गिरा था। अंदर बैठे दो scientist को पता चला कि कोई हमारे जंगल वाले एरिया में घुस आया है, शायद वो एप की वीडियो बनाने आया, क्योंकि वो लड़का जिस जगह पर था वो एप की लोकेशन थी, एप ने ही उसका ड्रोन गिराया था। इसलिए फीमेल scientist जल्दी से सिक्योरिटी को कॉल करके कहती है कि जो भी वहाँ है उसे फ़ौरन पकड़ लिया जाए, जबकि मेल scientist कहता है कि एप की दिल की धड़कन काफ़ी बढ़ गई है, वो गुस्से में है, उसे कंट्रोल करने के लिए Sloan को बुलाना होगा और अगर एप को नॉर्मल करने के लिए Sloan की आदत पड़ गई तो काफ़ी मुश्किल होगी। Sloan असल में इनकी सीनियर scientist थी, जो एप की दोस्त भी थी, उसके साथ खेला करती थी। जिसके बाद हमें Sloan दिखाई गई, जो भी इस जगह पर पहुँच जाती है। उसकी scientist दोस्त उसे सारी बात बता देती है कि एप की हालत बहुत खराब है, वो शदीद गुस्से में है, इसीलिए उसने ड्रोन भी फेंक गिराया। मेल scientist उसे बताता है कि हमने ड्रोन उड़ाने वाले लड़के को भी पकड़ लिया है, इसीलिए Sloan और उसकी scientist दोस्त लड़के से पूछताछ करने जाती है, जो पेशे से प्रोफेसर था। दोनों उसे पूछती है कि तुम हमारे एरिया में क्यों आए थे? वो कहता है मैं तो नहीं आया, मैं तो बाढ़ की दूसरी साइड पर था। Sloan कहती है पर ये ड्रोन तो तुम्हारा था ना, हमारे एरिया में आया है, इस बात को तुमने माना भी है। वो कहता है कि हाँ मेरा ही है, पर मैंने कुछ गलत तो नहीं किया। Sloan पूछती है अच्छा ये बताओ तुम्हें एप की वीडियो बनाने के लिए यहाँ किसने भेजा था? इस पर वो ये बात टालकर NASA के कामों को बुरा भला कहने लगता है और क्योंकि ये लोग NASA के लिए ही काम कर रहे थे इसलिए वो इनको बातें सुनाने लगा कि NASA के काम देखो, एप को पहले स्पेस आसमान में स्टडी के लिए भेज दिया और अब जब वो म्यूटेट होकर पूरी तरह बदल कर वापस आया है तो तुम लोग उसे कंट्रोल ही नहीं कर पा रहे हो। इस पर Sloan को गुस्सा आ गया। वो कहती है कि एप की सेहत की और सारी जिम्मेदारियाँ मेरी हैं, तुम्हारा मसला नहीं है, अपने काम से काम रखो। जो कहकर वो उसे यहाँ से भेज देती है। उसकी साथी scientist Sloan को बताती है कि एप को जल्द से जल्द यहाँ से दूसरी जगह भेजने का कहा गया है। Sloan कहती है कि मैं एप को किसी बंद जगह पर नहीं रख सकती क्योंकि ये चीज उसके लिए ठीक नहीं होगी। ये कहकर Sloan अब्राहम एप के पास जाती है। उसके पास पर्पल रोशनी भी थी जिसकी मदद से वो एप को कंट्रोल भी कर सकती थी। एप का साइज काफी बड़ा था। Sloan उसे खेलने का कहती है, पर इस वक्त वो गुस्से में था, उसका खेलने का मूड नहीं था। तब Sloan उसे समझाती है कि तुम्हें नॉर्मल रहना होगा तब तक जब तक तुम्हारे खून में एलियन के डीएनए को टेस्ट किया जा रहा है। ये बोलकर वो यहाँ से चली गई। अब हम एक कपल को देखते हैं जो उसी जगह पर आए थे जहाँ Mecha Ape ने हमला करके सब कुछ बर्बाद कर दिया था। बहुत सारे लोगों को मारा भी था, इसलिए वहाँ खून पड़ा हुआ था। औरत एक जगह पर हाथ लगाकर कहती है कि हमारे मरे हुए बेटे का सिर्फ यही खून बचा है, क्योंकि इन्हें वहाँ से अपने बेटे की अंगूठी मिली थी। वो कहती है कि मेरा बेटा हमारे मुल्क की होने वाली शान था। यहाँ बच्चे के डैड भी थे जिसका नाम आर्नोल्ड था, जो दूसरे मुल्क की intelligence agency का डायरेक्टर था। ये जिस मुल्क से थे वो यूएस का दुश्मन था। आर्नोल्ड की वाइफ उस पर गुस्सा करने लगी कि तुम इस बारे में जल्द से जल्द पता लगवाओ। Sloan और उसके साथ ही यूएस के बड़े ऑफिसर्स के साथ मीटिंग कर रही थी। वो यहाँ Mecha Ape के बारे में बात कर रही थी कि वो हमारी आर्मी का ताकतवर हथियार है। ऑफिसर पूछती है कि इस वक्त वो कहाँ है। तब Sloan ने बताया कि उसका फिलहाल चेकअप किया जा रहा है, जिसके बाद हम उसे एक दूसरी जगह पर शिफ्ट कर देंगे। जिसके बाद वो लोग अब्राहम एप की बात करने लगते हैं। Sloan कहती है कि मैं उसे अभी अपने पास ही रखना चाहती हूँ, मैंने उसे जरा चेक करना है। जिस पर ऑफिसर कहती है कि नहीं, हमें उसे यहाँ से भेजना होगा क्योंकि यहाँ के लोग उसे मजीद इधर नहीं देखना चाहते। उन्होंने अब्राहम के खिलाफ रिपोर्ट भी की है। Sloan कहती है कि अगली मीटिंग में हम उन लोगों को मना लेंगे, पर ऑफिसर नहीं मानती और जल्द से जल्द अब्राहम को दूसरे शहर में शिफ्ट करने का कहती है। अब Sloan जानती थी कि अगर ऐसा हुआ तो अब्राहम के लिए खतरा हो सकता है, इसलिए वो कहती है कि इतनी जल्दी ये फैसला हमें नहीं लेना चाहिए। जनरल कहती है कि इसका कोई फायदा नहीं होगा क्योंकि वो अब्राहम के हमले की वजह से काफी गुस्से में थी। वो कहते हैं कि इस बात की क्या गारंटी है कि अब्राहम और किसी बड़े शहर को अपना निशाना नहीं बनाएगा, इसलिए जल्द से जल्द उसे कस्टडी में भेजना जरूरी है। पर Sloan अभी भी उसकी बात नहीं मानती। अब दोनों ऑफिसर जाकर इस बारे में प्रेसिडेंट से बात करते हैं। उनका ये भी कहना था कि अब्राहम को कस्टडी में भेज दो, वही उसके लिए महफूज जगह है, उसे कोई नुकसान नहीं होगा क्योंकि काफी सालों के बाद हमने उसे समंदर के नीचे से निकाला था, तो वो बिल्कुल महफूज रहेगा। अब दुश्मन मुल्क की intelligence agency का डायरेक्टर हमें दिखाया गया, यानी कि आर्नोल्ड, उसकी वाइफ भी थी। इन्हें अपने साथियों से खबर मिलती है कि एक लोकेशन पर न्यूक्लियर हथियार का पता चला है जो मार्क नाइन है, एक बहुत ही ताकतवर हथियार है। वो यूएस के कंट्रोल में था और ये लोग उसे हासिल करना चाहते थे। इन्हें पता चला कि कुछ देर पहले ही यूएस ने वो इंडियाना में शिफ्ट किया है, इसीलिए आर्नोल्ड अपनी हैकर साथी को जल्दी से जानकारी निकालने का कहता है। Mecha Ape को प्लेन के जरिए कहीं ले जाया जा रहा था, पर वो प्लेन को तोड़कर वहाँ से बाहर आ जाता है। Sloan को फौरन खबर कर दी गई कि वो प्लेन तबाह होकर गिर गया है। ये लोग काफी परेशान हो जाते हैं क्योंकि चेक करने पर इन्हें प्लेन का मलबा तो मिल गया, लेकिन ये Mecha Ape को तलाश ही नहीं कर पा रही थी। इसीलिए अब Sloan और उसके साथी यहाँ से निकल जाती है। उनके जाने के बाद मेल साइंटिस्ट के पास वो ड्रोन वाला प्रोफेसर आता है जो खुद को उनके साथ शामिल होने का कहता है क्योंकि वो इन लोगों की मदद करना चाह रहा था। कहता है कि मेरे पास एक थ्योरी है, आप लोग कई सालों से पूरी दुनिया में इंटेलिजेंस जहानत को ढूंढ रही हो जो मुझे अब्राहम के अंदर मिल गई है। देखो मेरा ड्रोन देखकर अब्राहम उसे नजरअंदाज भी कर सकता था, पर उसने छोटे से ड्रोन को अपने लिए खतरा समझकर उसे गिराकर तोड़ दिया। अचानक उसके दिल की धड़कन का बढ़ जाना, गुस्से में आना, ये सब अलग चीज थी।
वो कहता है कि अब्राहम ने कितनी बड़ी तबाही मचा दी और अब अगर वो फिर से कंट्रोल से बाहर हुआ तो एक बार फिर हर चीज को बर्बाद कर देगा, इसलिए हमें इस पर कुछ करना होगा। उधर आर्नोल्ड कैसे भी करके वो हथियार हासिल करना चाहता था जो एक डिवाइस जैसा था, यानी कि मार्क नाइन। ये लोग प्लान बना रहे थे। एक साथी कहती है कि जिस लैब में मार्क नाइन है वो पहले फ्लोर पर है, वहाँ से हम मार्क नाइन को ले लेंगे, पर एक मसला है, सिक्योरिटी वहाँ बहुत सख्त है। जिस पर दूसरी साथी बताती है कि हम सिक्योरिटी को किस तरह चकमा देकर अंदर जाएंगे। Sloan और उसकी साथी उस जगह पर पहुंच जाती हैं जहाँ पर वो प्लेन तबाह हुआ था। यहाँ पर आर्मी ऑफिसर भी आ चुके थे। आर्नोल्ड अपनी वाइफ समेत सबके तीन ग्रुप्स बना देता है और ये लोग अपने प्लान के मुताबिक आगे बढ़ने लगते हैं लैब में जाने के लिए। Sloan उसकी साथी और आर्मी ऑफिसर को पता चलता है कि कोई चीज रेत से बाहर आ रही है जो और कोई नहीं बल्कि Mecha Ape था। वो उठ खड़ा होता है क्योंकि उसने खुद ही अपने आप को एक्टिवेट कर लिया था, चला लिया था, इसलिए सब लोग अपनी अपनी जान बचाने के लिए वहाँ से भागने लगते हैं। आर्नोल्ड और उसकी साथी सिक्योरिटी को चकमा देकर लैब में आखिरकार घुस ही गए थे। उनके पास हथियार भी थे। Mecha Ape कंट्रोल से बाहर हो गया था, हर तरफ तबाही मचाता हुआ वो शहर में घुस गया था। कुछ ही देर में उसने शहर का बुरा हाल कर दिया था। वो सिर्फ एक मुक्के से पूरे घर को तहस नहस कर रहा था, जिससे कई लोग भी जख्मी हो गए थे। हर तरफ आग भी लग चुकी थी। बचे हुए लोग अपनी अपनी जान बचाकर वहाँ से भागने लगते हैं। इस बारे में जब प्रेसिडेंट को पता चला तो वो अपनी ऑफिसर पर काफी गुस्सा करने लगता है। पूछता है कि ये हथियार मेका वेपन अचानक इतना खतरनाक कैसे हो गया है, किस तरह ये बिगड़ गया, तुमने उस पर ध्यान क्यों नहीं दिया। इसलिए अब वो हुक्म देता है कि इसे जल्द से जल्द बंद किया जाए। गाड़ी के जरिए Sloan और उसके साथी भी उस जगह पहुंच जाती है जहां Mecha Ape था। Sloan गाड़ी से उतरकर उस तरफ भागी जहां वो जा रहा था। वो काफी ऊंची बिल्डिंग की छत पर जाकर Mecha Ape के ऊपर कूद पड़ती है। अभी भी वो क्योंकि इसे कंट्रोल नहीं कर पा रही थी, इसलिए वो उसके अंदर घुस जाती है ताकि इसके सिस्टम को रोक सके। यहाँ उसे पता चला कि Mecha Ape का सिस्टम तो किसी ने हैक करके अपने कंट्रोल में कर लिया है, जब भी वो इस तरह कंट्रोल से बाहर हो गया है। इस बारे में वो फौरन अपनी साथी को बताती है। ये भी कहने लगी कि जिसने Mecha Ape को हैक किया उसने इसके कोऑर्डिनेट्स भी बदल दिए जो सिग्नल्स की तरह काम करते हैं, यानी कि वो अब Mecha Ape को अपने किसी खास लोकेशन पर भेज रहे थे। एप का सिक्योरिटी सिस्टम Sloan को ये सब कुछ बदलने से रोक रहा था, यानी कि वो Mecha Ape को रीसेट नहीं कर पा रही, मतलब दोबारा पहले वाली हालत में लाने में, इसीलिए उसे कंट्रोल कर पाना मुश्किल हो रहा था। Sloan अपने साथी को उन कोऑर्डिनेट्स का बताकर लोकेशन पता करने को कहती है, यानी जहाँ ये Mecha Ape जा रहा था। उधर आर्नोल्ड और उसकी टीम उस हथियार मार्क नाइन को चुरा चुके थे और वहाँ से जाने लगे। साइंटिस्ट साथी Sloan को बताती है कि कोऑर्डिनेट्स के मुताबिक वो इंडियाना में हमारी रिसर्च लैब है। Sloan कहती है कि अगर वो लोग एप को वहाँ बुला रहे हैं तो इस बारे में हमें लैब वालों को बताना चाहिए। इन्हें फिलहाल ये पता नहीं होता कि आखिर ये सब किसने किया, लेकिन तभी Sloan को प्रोग्राम में एक चीज मिल गई जिससे उसे पता चल गया कि ये सब कुछ आर्नोट और उसकी टीम ने किया है, क्योंकि वो लोग भी उसे लैब में ही थे। तो ये बात साफ हो गई थी कि Mecha Ape को उन्होंने ही हैक किया था और उसे वो वहाँ बुलाना चाह रहे थे। ये सब कुछ Sloan को एक कोड के जरिए पता चला जो उस दुश्मन मुल्क की intelligence agency में इस्तेमाल किया जाता था। पूरी तरह उन्होंने Mecha Ape को अपने कंट्रोल में कर लिया था। इस बारे में जब प्रेसिडेंट को पता चला तो वो और भड़क गया, साथ ही काफी हैरान भी था। वो अपने ऑफिसर से पूछती है कि आखिर दुश्मन मुल्क के पास हमारे हथियार Mecha Ape का कंट्रोल गया कैसे? जिस एजेंसी ने उसे बनाया उसे इस बारे में क्यों पता नहीं चला? आखिर वो क्या कर रही थी अब तक? फिर वो पूछता है कि अब उसे कैसे रोकना है, क्या प्लान है हमारे पास? तब जनरल कहता है कि पहले भी उसे रोकने के लिए हमने अपने सिपाहियों की दो टीम्स को भेजा था, जिसके बाद तीसरी को भी भेज दिया ताकि वो लोग उस मशीन को बंद कर दे। ये सुनकर फीमेल ऑफिसर कहती है कि ये नहीं करना चाहिए था क्योंकि Mecha Ape चलता फिरता हथियार है, उसने पहले भी दोनों टीम्स को बुरी तरह खत्म कर दिया है। प्रेसिडेंट को भी उसकी ये बात सही लगी। वो कहता है कि मैं इस तरह अपनी आर्मी को मरते हुए नहीं देख सकता, इसीलिए अब हमें वहाँ अब्राहम एप को भेजना होगा क्योंकि मैं जल्द से जल्द ये सब बंद करवाना चाहता हूँ। इसके अलावा हमारे पास और कोई रास्ता नहीं है। Sloan Mecha Ape के अंदर दो हथियारों के सिस्टम को बंद कर देती है, जिससे आर्नोट और उसकी टीम काफी परेशान हो गई क्योंकि समझ रही थी कि एप के अंदर कोई मौजूद है। तो अब वो Mecha Ape को ठीक से कंट्रोल नहीं कर पा रही थी। वो भी तोड़फोड़ करते हुए उस लैब के पास पहुंच गया था और वहाँ से एक न्यूक्लियर हथियार मार्क नाइन को उठा लेता है। यूएस के ऑफिसर्स दो हेलीकॉप्टर्स लेकर वहाँ पहुँच गए ताकि अब्राहम को अपने साथ ले जा सके। यहाँ साइंटिस्ट और प्रोफेसर उन्हें मना करते हैं कि उसे इतनी जल्दी मत लेकर जाओ। प्रोफेसर भी उन्हें समझाता है कि ये फैसला ठीक नहीं, क्योंकि अब्राहम को अभी ये बात पता नहीं है कि जमीन मेरा घर है, क्योंकि उसे स्टडी के लिए स्पेस में भेज दिया गया था तो अभी भी उसे यही लगता है कि स्पेस ही मेरा घर है, इसीलिए वो जमीन को बचाने के लिए कभी भी लड़ाई नहीं करेगा। ये सुनकर ऑफिसर्स उन्हें Mecha Ape के बारे में बताने लगे और कहते हैं कि अब्राहम उससे लड़ेगा क्योंकि Mecha Ape के अंदर Sloan है, जिसे बाहर निकालने के लिए अब्राहम उससे लड़कर उसे खत्म कर देगा क्योंकि वो Sloan से प्यार करता है, इसलिए वो अब अब्राहम को अपने साथ वहाँ से ले जाते हैं ताकि वो Mecha Ape से लड़ाई कर सके। पर ये काम रिस्की था, इससे Sloan की जान को भी खतरा था, पर उन्हें पूरे शहर के लोगों की जान बचानी थी, इसलिए वो ये रिस्क लेने के लिए मान जाते हैं। अब Sloan को भी पता चल गया था कि मेका के पास न्यूक्लियर हथियार है, वो डर गई, उसे बंद करने में लग जाती है, पर उसके लिए ये करना काफी मुश्किल हो रहा था। तभी वो सामने अब्राहम को देखती है जिसे यहाँ लाकर छोड़ दिया गया था। वो उसे आवाज लगाकर बुलाने लगती है। उसे देखते ही अब्राहम भी उसकी तरफ आने लगा था, पर तभी Mecha Ape अपने मशीन गन से अब्राहम पर शूट करने लगता है। ऐसा होते ही Sloan भी एप के अंदर ही फंस गई थी। मेका अब्राहम को गर्दन से पकड़ लेता है, उसे मारकर चोट पहुंचाने की कोशिश करता है, पर यह अब्राहम भी किसी से कम नहीं था, वो भी जवाबी हमला करता है। Mecha Ape को मुक्का देकर मारता है और ऐसे इनमें जबरदस्त लड़ाई छिड़ जाती है। पर अंदर Sloan Mecha Ape की दो तारों को काट कर आपस में जोड़ देती है। ऐसा होते ही Mecha Ape की आंखों में लाल रंग की रोशनी जलने लगती है। Sloan ने ये इसलिए किया था ताकि अब्राहम को Mecha Ape से दूर कर सके, क्योंकि ये चीज उसने अब्राहम को सिखाई हुई थी लाल रोशनी देखते ही दूर हट जाना है। इसके बाद Sloan फीमेल ऑफिसर को कॉल करके बताती है कि एक ताकतवर न्यूक्लियर हथियार को Mecha Ape के साथ लगाया गया है, तो दुश्मन मुल्क की intelligence agency Chicago में उस हथियार के ज़रिए धमाका करवाना चाहती थी और क्योंकि इस वक्त Mecha Ape भी उनके कंट्रोल में था, इसीलिए वो शिकागो को जल्दी खाली करवाने का कहती है और अब्राहम को यहाँ से ले जाने का, क्योंकि वो काफ़ी जख्मी हो गया था। प्रेसिडेंट ये सब जानकर कहता है कि हमें Mecha Ape को शिकागो पहुँचने से कैसे भी करके रोकना होगा। वो Sloan को कहता है कि अगर न्यूक्लियर हथियार वाला बॉम्ब एक्टिवेट हो गया तो तुम्हें उसके फटने से पहले ही किसी जगह पर फेंकना होगा, एक ऐसी जगह जो बहुत ज़्यादा गहरी हो, ताकि उस धमाके का असर आस पास हो भी तो कम ही हो। खबरों में दिखाया गया कि किस तरह Mecha Ape ने एक पूरे शहर को बर्बाद कर दिया था और अब वो दूसरे शहर की तरफ़ बढ़ रहा था, और क्योंकि Sloan उसकी तारों को काट रही थी इसीलिए उसकी ताकतें कम होती जा रही। आर्नोल्ड की वाइफ अपने हस्बैंड को कहती है कि जब हम वापस जाएँगे तो intelligence agency हमें पकड़ने के लिए पहले ही वहाँ मौजूद होगी, जिससे हम समझ पाए कि ये लोग उस एजेंसी के लिए काम तो कर रहे हैं पर ये सब कुछ एजेंसी से चुपके किया जा रहा है, मतलब उन्हें इस बात का बिल्कुल नहीं पता। इसी वजह से अमेरिकन एजेंसी को भी इस बारे में पता नहीं चल रहा था कि ये intelligence agency का काम है या सिर्फ आर्नोल्ड और उसकी टीम का। अब आर्नोल्ड की वाइफ कहती है कि ये मिशन पूरा करने के बाद हम अपने मुल्क वापस नहीं जाएँगे बल्कि कहीं और जाकर गायब हो जाएँगे। पर आर्नोल्ड उसे समझाता है ये सब हमने अपने मुल्क और बेटे के लिए किया है, इसलिए तुम्हें जरा भी डरने की जरूरत नहीं है। Mecha Ape की जगह पर दोनों साइंटिस्ट और प्रोफेसर भी पहुंच गए थे ताकि वो उसे रोक सके। Mecha Ape और अब्राहम दोनों शिकागो पहुंच गए थे और यहाँ आकर अब्राहम एक बिल्डिंग की छत पर चढ़ जाता है। Sloan बार बार उसे यहाँ से भेजने की कोशिश करने लगती है पर नाकाम ही रहती है। Mecha Ape जो नीचे था उसने जब देखा कि अब्राहम बिल्डिंग के ऊपर है तो अपनी मशीन गन से एक बार फिर उस पर हमला करने लगता है। हेलीकॉप्टर में बैठकर साइंटिस्ट और प्रोफेसर Mecha Ape की तरफ बढ़ने लगे। Sloan Mecha Ape को बंद करने की कोशिश करती है लेकिन वो अब्राहम के मुंह पर जोरदार मुक्का मारता है। पर एक बार फिर अब्राहम उठा लेकिन उसे काफी गुस्सा आ गया था। वो एक ट्रेन उठाकर Mecha Ape को दे मारता है जिससे वो भी दूर जाके गिरता है। अब्राहम अपने कंट्रोल से बाहर हो गया था, गुस्सा करते हुए जोर से दहाड़ने लगा। फिर वो पूरी ताकत से Mecha Ape को मुक्का मारता है जिससे वो नीचे गिर जाता है। ऐसा होने से जाहिर है Sloan भी अब खतरे में थी। प्लेन में बैठा साइंटिस्ट बताता है कि अब्राहम ने Mecha Ape के गलत हिस्से को डैमेज कर दिया है और अगर वो इस तरह उसकी धुलाई करता रहा तो Mecha Ape का सिस्टम गर्म होने लगेगा जिससे धमाका भी हो सकता है, इसीलिए हमें कैसे भी करके अब्राहम को रोकना होगा। Sloan को भी काफी मुश्किल का सामना करना पड़ रहा था लेकिन वो मेन तारों को सिस्टम से अलग कर देती है ताकि Mecha Ape बंद हो जाए और बॉम्ब फटने ना पाए, लेकिन इससे उल्टा ही असर होता है। Mecha Ape और ताकतवर बन जाता है। एक बार फिर उठा अब्राहम पर अपनी मशीन गन से भारी हमला कर देता है जिससे अब्राहम इतना जख्मी हो गया कि छत से नीचे गिर जाता है। उसे देखने से लग रहा था जैसे वो मर गया है, जो देख सभी काफी परेशान हो जाते हैं। लेकिन अगले ही पल वो हिलने लगा तो सबको तसल्ली हुई। साथ ही वो काफी हैरान भी रह जाते हैं क्योंकि उन्हें लग रहा था कि वो Mecha Ape के इस ताकतवर हमले से खुद को बचा नहीं पाएगा। तो प्रोफेसर उन्हें बताता है कि ये सब कुछ उस एलियन डीएनए की वजह से है जो उसके खून में है, जिससे वो अपने जख्मों को दोबारा ठीक करने में कामयाब रहा था। साथ ही उसकी पावर्स और एक्टिवेट हो गई थी। एक बार फिर वो खड़ा होकर Mecha Ape से भिड़ जाता है, अपने खतरनाक हमले करने लगता है। वो बिना रुके ही उसे मारता जा रहा था, इसलिए Sloan उसे रुकने का कहती है। पर उसकी किस्मत अच्छी थी, वो एग्जिट डोर खोलकर वहाँ से बाहर आने में कामयाब हो जाती है, जबकि Mecha Ape और अब्राहम जोरदार लड़ाई चल रही। अब्राहम उस पर भारी पड़ने लगा। वो Mecha Ape का एक बाजू उखेड़ कर अलग कर देता है, फिर उसे उठा लेता है ताकि पटक कर नीचे मारे। पर तभी Sloan मौका देखकर उसका ध्यान अपनी तरफ करती है, कहने लगी चलो अब्राहम मेरे पीछे आओ, गेम खेलते हैं। ये सुनकर वो Mecha Ape को उठाकर उसके पीछे भागने लगता है, ये सोचकर कि शायद Mecha Ape कोई खिलौना है। Sloan उसे काफी गहरे गड्ढे के पास लाकर कहती है कि इसको इस गड्ढे में डाल दो। उसने ऐसा ही किया, वो Mecha Ape को जोर से गड्ढे में फेंक देता है। ये देखकर सबकी जान में जान आती है, क्योंकि गड्ढे में गिरते ही Mecha Ape ब्लास्ट हो गया और इस तरह धमाके से वो बिल्कुल खत्म हो जाता है, जबकि अब्राहम भी पूरी तरह से शांत हो गया था। अब आर्नोल्ड और उसकी टीम प्लेन के जरिए जब भाग रहे थे तो अब्राहम इनके प्लेन पर हमला कर देता है, जिस वजह से वो लोग काफी डर गए। प्लेन जोरों से हिल रहा था, वो जल्दी से प्लेन से बाहर आ जाते हैं। तभी सामने से एफबीआई के एजेंट्स भी आ गए थे जो इन्हें गिरफ्तार कर लेते हैं। अब्राहम उनका प्लेन अपने हाथ में लेकर खड़ा हो जाता है, जिसके बाद अब्राहम को एक आइलैंड पर खुला छोड़ने की इजाजत मिल गई थी। वो आइलैंड अब से उसी का था जो गवर्नमेंट ने उसे तोहफे के तौर पर दिया था, क्योंकि उसने Mecha Ape से लड़कर लाखों लोगों की जान जो बचाई थी और अब वो वहाँ आजादी से मजे से अपनी जिंदगी गुजार सकता था। उसे जैसे वहाँ लाकर छोड़ा गया, वो खुशी से वहाँ भागने लगता है। उसकी खुशी के साथ ही इस फिल्म की कहानी भी यहीं पर खत्म हो जाती है।